अपने इश्रद्धा सुमन भीट करें उश्पांजली के साथ हम आज के इस कारिक्रम का शुभारम करते हैं माने नीव विधान मंत्री जी अपने इश्रद्धा सुमन भीट करते हुए नमन करते हुए बंदन के साथ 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 हमारे आदन ये राजेपाल महादे और हमारे जिशस्वी मुके मंत्री शिरी शिवराद सिंग जोहान जी देविस हजनो आज बंदेल खंड की ये भूवी चहक रही है, महक रही है, प्रफुलत महसूस कर रही है क्योंकि कभी जिस धर्ती पर मंद्य योग की धन साथना के लोगनायक गुरू रविदास जी चले थे, इस धर्ती पर उन्होंने चरंसपश किया था नत्मस्तक किया था, आज उन्हें के सिधानतों का अनुसरन करने वाले इस सधी के महान लोगनायक, हमारे माननिय प्रधान मंत्री जी ने उनके भवे मंदर की अधार श्रिला रखी है, उसका भूमी पूजन किया है और इसका भूमी पूजन कर माननिय प्रधान मंत्री जी ने नाकेवल संत्र रविदास जी को भवे श्रधान जिटली दी है पर इसके साथ साथ भारत के मांचित्र पर सागर के बर्तुमा को पवित्र पावन भूमी के रूप में सुशोवित गिया है तो आईए एक बार फुना इस सम्मान और सुगार के लिए प्रधान मंत्री जी को अभार व्यक्त कते हैं और मैं निवेदन कती हूँ हमारे माननिय राजेपाल महुद्य जी से आधनिय शिरी मंगुवाई पटेल जी से कि वे माननिय प्रधान मंत्री जी का स्वागत करें उन्हें पुश्पगुट भेट कर बहुत-बहुत धनिवाद हभार माननिय प्रधान मंत्री जी हमें ये स्वागार देने का और अब मैं हमारे ये शर्षवी मुखे मंत्री शिरी शिवाद सिंग जोहान जी से भी निवेदन करती हूँ कि वे प्रधान मंत्री जी का हम सभी की तरफ से बुंदे इल्खंट के सभी लोगों की तरफ से उनका स्वागत करें पुश्पगुट भेट कर और साथ-साथ आज के इस एदिहासिक अफसर पर एक विशेश निती चिन भेंट कर प्रधान मंत्री जी को अभार जट करते हैं माने नी मुखे मंत्री जी से मैं निवेदन करती हूँ कि संत रविदास जी मंदर और कला संग्राले का मॉडल वे प्रधान मंत्री जी को भेंट करें अभी अभी जैसा कि आपने अपने स्कीन पर भी देखा माने नी प्रधान मंत्री जी ने इसका भूमी पूजन किया हम सभी गुंदेलवासियों को एक सोगात एक भीट दी हमारे परंपूजनिय संत शुरुमनी रविदास जी को मान समान भवेश रदान जली और अब मैं मुखे मंत्री जी से निवेदन करती हूँ कि संत रविदास जी की एक पुस्तक प्रधान मंत्री जी को भीट करें संत रविदास की जीवनी एवं पदावली माननी प्रधान मंत्री जी को अब संत रविदास जी पर पुस्तक भीट की जा रही है माननी मुखे मंतरी जी द्वारा, संत्रविदास की जीवनी एवं पदावली सभी संत्रविदास जी के भक्तों की तरव से, समर्थोकों की तरव से, लाखों अनुआईयों की तरव से हम प्रधान मंतरी जी को पुना धनिवाद करते हैं देवी सजनों मानी ने मुख्यमंत्र जी के दृष्टिकोन और नित्रत ने लगतार हमारे समाज में मध्यपरदेश में एकता साम्प्रदाइक सद्भाव और अध्यात्मिक मुल्यों को बढ़ावा देने पर जोड दिया है अनेक हिद्गराही मूलक योजनाओं को लागू किया है तो आज के इस एतिहास एक अफसर पर आप सभी के नेता हमारे यशस्वी मुख्यमंत्री शिरी शिवराद सिंग चोहान जी को मैं आज सभी के दालियों के बीच आमंत्रित करती हूँ उनके स्वागत संबोधन के लिए बोलिय भारत माता की संच स्रोमनी रविदास महराज की हम सब के स्वभाग से आज मद्प्रदेश और बुंदेल खंड की धरती पर संच रविदास जी के मंदिर इसमारक के लिए भूमी पूजन करने पधारे हमारे प्रिये एसस्वी प्रधान मंत्री दुनिया के सरवादिक लोग प्रिये डेता सम्मानी स्रीमान नरेंद्र मोदी जी एक बार दौनों हाथ उपर उठाके तालिया बजा के स्वागत कीजे अभिनंदन कीजे हमारे राजपाल आदरनी मंगु भाई पटेल जी कैंद्री मंत्रीगान विरेंद्र कुमार जी जोत्रर दित्र सिंद्या जी स्रिप्राथ पटेल जी मद्पदेश सरकार के सभी सहोगी मंत्रीगान हमारे मन्ज पर विराजबान सभी साथीगान बेहनों भाईयों सबसे पहले तो मैं माफी चाहता हूँ हम बैठने की परियाप्त द्यवस्था नहीं कर पाए जितनी भीड अंदर है उससे ज़्यादा भीड बहरों पर बहर सलकों पर जन्समुद्र उम्रा हुआ है आज का दिन मद्प्रदेश के लिए बुंदेल घंड के लिए और सागर के लिए सौभाग्य का दिन है संतिस रोमणी रविदाज जी महराज उनका दिब्य बंदिर उनका भव्य बंदिर और उनका आलोकिक मंदिर इस धर्ती पर बनने वाला है बहनों और भाईयों हमने मिल के फैसला किया था कि सागर में बढ़तूमा में रविदाज जी का भव्य बंदिर बनाया जाए और हमारा स्वभाग इसलिए कि संत्र रविदाज जी के मंदर के भूमि पूजन के लिए हमारे प्रिये प्रदान मंत्री स्रीमाल दरेंद्र मोदी जी पधारे हुए है मोदी जी पधारे हुए संत रविदाश जी महाराज भारत को जोड़ने वाले संत थे कोई जात नहीं पात नहीं उचा नहीं नीचा नहीं छोट वर सबसंबसे कोई छोटा नहीं कोई बड़ा नहीं भक्ति कैसे करें कर्म कैसे करें इसका संदेश देने वाले संत रविदाश जी महराज उनके जीवन और दर्सन पर आधारित ये भव विस्मारक बनेगा और आने वाली पीड़िया भी संत रविदाश जी को जानेंगी और उनके बताए मार्ग पर चलेंगी मेरे बहनों और भाईयो संत्र अविदाज जी के मार्क पर चल कर सरकार जलाने वाले हमारे प्रधान मंत्री स्रिमान डरेंद्र मोदी जी संत्र अविदाज जी ने कहा था ऐसा चाहूं राज मैं जहां मिलही सबही को अंग और आज ये देश जानता है असी करो गरीब बहनों और भाईयों को लिसल का अन्न की ववस्ता की है तो स्रिमान मोदी जी ने की है और के बहुल अन्न नहीं जंता की जिन्द्गी की नियुंता मावथ सकता है पूरी करने का काम प्रधान मंत्री आवास में गरीबों को मकान सौचाले बना के बहनों को सम्मान देने का काम आइस्वान भारत योजना बना के गरीबों का इलाज कराना और बैक्सीन कोविड में बना के बैक्सीन लगा के दो सो करोड भारतियों के एक सो चालीस करोड भारतियों की जान बचाने का काम प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी जी ने किया है जो रविदाई जी ने कहा वो मोदी जी कर रहे है और मुझे कहते हुए गर्व है मोदी जी के आसिरवाद से और उनके बताए मार्क पर चलकर मद्ध प्रदेश भी आगे बढ़ रहा है हमें गर्व है कहते हुए कि एक करोर तीस लाख लोग गरीवी से मद्ध प्रदेश पे भी बाहर निकले है प्रधान मंतरी जी के आसिरवाद के कारण दिकास कहने को कम आज भी रेल लाइन का दोहरी करण धाई जार करोर की सर्गे है लेकिन और मैं प्रसनिता का समाचारा आपको दे रहा हूँ इसका लोकारपन तो आज होगा लेकिन बुदेल खंड बासियो प्रधान मंतरी जी ना ऐसे फैसले किये जो बुदेल खंड की तस्वीर भी बदलेंगे और यहां की जन्ता की तकदीर भी बदल देगे बीना में पैट्रो केमिकल्स बीना रिफाइंडी पर आदारित पैट्रो केमिकल्स उत्पाद पर पचास सजार करोर का निवेस आने बाला है मैं मोदी जी को हिर्दे से धन्यवाद देता हूँ और आप भी तालियां बजाके अभी नंदन करें इसी बुन्देल घंड की धरापर कैन और बेतवाद बहुत जल्दी काम प्रारंब होने वाला है और बीस लाख एकर जमीन में बुन्देल घंड में सचाई होगी बुन्देल घंड की धरती पंजाब और हर्याना को मात करेगी चवालीस हजार करोड रुपे की योजना को पहार प्रदान मंत्री जी ने बुन्देल घंड की जन्ता को दिया है और कल संसत में जो हुआ वो अद्वत और अबूत पूर्वे अंग्रेजों के बनाए कानून बदले जा रहे है और उन में से एक अगर मासूम बिटिया के साथ कोई दुराचार करेगा तो सीड़ा फासी के फंडे पे लटका दिया जाएगा एक नए भारत का हुद्ध प्रदान मंत्री जी के नित्रत में हुआ है इसलिए मैं एक बार फिर उनका हिर्दे से स्वागत करता हूँ लेकिन आप प्रदान मंत्री जी से आग रह कीजिए कि बंदेल घंड का ये आखिरी कारिकम नहीं है बीना रिफाइंडी पर आधारित पेट्रो केमिकल उत्पाद का जव उसका स्वारम होगा तब भी माननी प्रदान मंत्री जी पधारे ताली बजा के आभान कीजे कैन वेत्वा के सिलान दास के लिए भी प्रदान मंत्री जी पधारे और प्रूजी तुम चंदन हम पानी जाके अंगंग बास समानी एक बार फिर प्रुवदी तुम स्वामी हमदासा ऐसी भक्ति करही रहे दासा संत सुरोमणी रविदाश जी महराज के चरणा में प्रडाम करते हुए जल्दी ये भव्व मंदिर हमें मिलेगा जो बुंदेल घंड की प्रतिष्ठा को और बढ़ाएगा और उनकी किर्पा हम पर बरसेगी इनी सब्दों के साथ बहुत बहुत धन्यवाद मेरी माटी मेरा देश और हर घर तरंगा फैराने का भियान जो आवान प्रधान मंदिर जी ने कहा है हम भी मद्ध प्रडेश में हर घर तरंगा फैराएंगे बहुत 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 धन्यवाद बहुत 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 धन्यवाद माननी मुखे मंत्री जी यकीनन माननी प्रधान मंत्री जी के नितित में एक स्वर्य निमाद्य पदेश एक प्रड़िती शील समाज का हमने मान कर सकेंगे देवी सजनो अपने नितित की माधियम से प्धानमंत्री जी भारत की संस्कृतिक और एतिहासिक विरासत के पुनजागरन को बरावर देए के साथ साथ देश को आधुने को प्रगितिशील भविश्य की और ले जाने में भी अथक प्रियास कर रहे हैं जिससे हम एक उच सिध्धानतो वाला प्रगितिशील भारत का निर्मान कर सकें और इसी दिश्य में आज लगबग एक अजार करोड उपे की लागत के 47 किलोमेटर के मोरी कोरी विदीशा हिनौतिया पैकेज एक चार्ल लेन तता हिनौतिया में लोग पैकेज टू लेन सरक पर योजना का शिला नियास किया जाएगा इसके साथ साथ आज बीना वासियो को भी एक सोगात मिल रही है बीना से कोटा के मध्यर रेल मार का धोरी करन तो मैं माने निया प्रधान मंतरी जी से निवेदन करती हूं कि क्रिप्या रिमोट का बटन दबा कर इस ट्रैक डबलिंग का लोकारपन करें और इसके साथ साथ सरक पर योजना का भी शिला नियास करें कर दो मार करें अभूत पूर्व स्पीड और स्केल पर देश के कोने कोने में इंफ्रास्ट्रक्चर का निर्मान और मॉडरन कनेक्टिविटी को बढ़ावा। प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के नित्तुमें 2014 से विकास की ये यात्रा दिन रात जारी है। इंफ्रास्ट्रक्टर यानि लोगों के जीवन में आसानी। इंफ्रास्ट्रक्टर यानि व्यापार कारोबार में आसानी। इंफ्रास्ट्रक्चर यानी रोजगार के लाखों नए अवसरों का अंदर मांग और इंफ्रास्ट्रक्चर यानी तेज विकार तेजी से विकसित होने की और कदम बढ़ा रहे भारत की इस यात्रा का मध्य प्रदेश भी एहन भागीदार है जहां कई इंफ्रस्ट्रक्चर परियोजनाएं पूरी हो चुकी हैं और कई पर तेजी से काम हो रहा है इसी कड़ी में आज माननिय प्रधान मंत्री जी 4,000 करोड रुपई से अधिक की लागत की तीन रेल और सड़क परियोजनाओं का लोकारपण बाशिला न्यास कर रहे हैं आज लोकारपण होने बाली परियोजना है 288 किलोमीटर बीना से कोटा रेल लाइन डबलिंग का कारेर इससे राजस्थान और मध्य प्रधेश के थर्मल पावर प्लांट में कोईले की आपूर्ती ती ब्रगती से होगी और लोगों को बिजली की निर्बाद आपूर्ती सुनिश्चित होगी साथ ही शिला न्यास हो रहा है चार लेन मोरी कोरी विदिशा हिनूतिया खंड सड़क के निर्मान कारेका इससे राजधानी भोपाल से सागर तक डायरेक्ट रोड कनेक्टिविटी होगी और यात्रा का समय लगभग एक घंटा कम हो जाएगा हिनूतिया महिलुआ सड़क खंड के दो लेन विद बेवड शोल्डर के निर्मान कारेका भी शिला न्यास हो रहा है जिससे भोपाल से अशोक नगर, चन्देरी एवं जासी तक डायरेक्ट कनेक्टिविटी मिलेगी जिससे इस रूट पर यात्रा करने वालों का समय बचेगा सहुलियत बढ़ेगी इन परियोजनाव से शेत्र के सास्क्रितिक स्थलों जैसे उदैगिरी गुफाओं वाले मंदिरों साची के बौध स्थूप तक बहुत सुगम होगी परिटन को बढ़ावा मिलेगा जहांके फर्टिलाइजर, पेट्रूलियम, सिमेंट, इलेक्ट्रिकल ट्रांस्पॉर्मर, चंदेरी सिल्प जैसे उद्योग एवं जनजाती कला को देश भर के बड़े बाजारों तक पहुच मिलेगी और रोजगार के अबसर भी अमरित काल में डबल इंजन सरकार, मध्यप्रदेश की सामाजिक आर्थिक सम्रिध्धी और अन्वरत सर्वस्पर्शी सर्वांगीर्ण विकास के लिए पूरी तरह से प्रतिबद्ध है तो देवी सजनों इन दोनों पड़ी योजनाओं के माध्यम से मध्यप्रदेश की विकास यात्रा को और अधिक गदी मिलेगी प्रगिती मिलेगी देवी सजनों इसे आप एक सुखद सन्योग ही कहेंगे कि संत रविदास जी की विचारकी का अनुसरन करने वाले हमारे माननी प्रधान मंत्री जी संत रविदास जी की पवित्र पावन जन्मभूमी वारन नसी से सांसद भी है और उनी की तरह सुधार और नव प्रवर्तन की भावना को केंदर में लाते हुए प्रधान मंत्री जी ने गरीबों, किसानों, महिलाओं, अनुसुचे जाती, जन्जाती, एवंबंचित समाज को सशक्त बनाने के लिए भी अथक प्रियास किये हैं और इस मंदिर का निर्मान कर इस भूमी की सांस्कृतिक और एतिहासिक विरासत के पुनजागरन को बढ़ावा देने के साथ साथ सबीर लोगों को उनका अधिकार देने, मानव धर्म को स्थापित करने और भारत को एक बार फिर से विश्व गुरू बनाने का एक पंध प्रधान का सपना, संकल्प और अपने 140 करोड के परिवाजन के साथ एक वादा है तो हिदे की गहराईयों के साथ प्रधान मंत्री जी का भुना शुक्रिया कते हुए, अभार्वर कते हुए मैं प्रधान मंत्री जी से निवेदन करती हूँ, निया मंत्रित करती हूँ, उनके अमरित वाज़ित के लिए भारत माता की कारकम में उपस्तित मद्य प्रदेश के राजपाल स्रिमान मंगुबाई पटेल मुख्य मंत्री स्रिमान सिवराश्वी चौवान केंद्रिय केबिनेट के मेरे सहयोगी त्रिविरेंद्र खटी जी जोतिरादित्य सिंदिया जी प्रणलाद पटेल जी मद्य प्रदेश सरकार के मंत्री गान सभी साउसत अलग-अलग स्थानों से पधारे सभी पुझ्य संतगण और विशाल संख्य में आये हुए मेरे पैरे भाई और बेहनों सागर की धर्ती संतों का सानिध्य संत रविदाज जी का अशिरवाद और समाच के हर्ग वर्ग से हर कोने से इतनी बड़ी संख्या में अशिरवाद देने के लिए आये हुए आप सब महनुभाव आज सागर में समरस्ता का महा सागर उम्रा हुआ है देश की इसी साजी संस्कृती को और समर्द करने के लिए आज यहां संत रविदाज मारक एवं कला संग्रालय की नीव पड़ी है संतों की कृपा से कुछ देर पहले मुझे इस पवित्र समारक के भूमी पुजन का पुन्य आउसर मिला है और मैं काशी का सांसद हूँ और इसलिए यह मेरे लिए दोहरी खुशी का अवसर है और पुजन संत रविदाजी की आजिरवाद से मैं विशवाद से कहता हूँ कि आज मैंने सिलान्यास किया है एक डेड़ साल के बाद मंदिर बन जाएगा तो लोकारपन के लिए भी मैं जरूर आऊँगा और संत रविदाजी मुझे यहां अगली बार आने का मोकत देने ही वाले है मुझे बनारस में संत रविदाजी की जन्मस्तली पर जाने का कई बार सौभागी मिलाये और अब आज मैं यहां आप सब के सानिज्य में हूँ मैं आज सागर की इस धर्ती से संत सिरोमनी पुझे रविदाजी के चर्णों में नमन करता हूँ उन्हें प्रनाम करता हूँ भाई और बेनों संत रविदाज मारत एवं संग्रहाले में भव्यता भी होगी और दिव्यता भी होगी ये दिव्यता रविदाजी की उन सिक्षाओं से आएगी जिने आज इस मारत की निव में जोड़ा गया है गढ़ा गया है समरस्ता की भावना से ओत्प्रोत बीस हजार से ज़्यादा गाउं की तीन सो से ज़्यादा नदियों की मिट्टी आज इस मारत का हिस्सा बनी है एक मुठ़्ी मिट्टी के साथ साथ MP के लाखों परिवारों ने समरस्ता भोज के लिए एक-एक मुठ़्ी अनाजवी भेजा है इसके लिए जो पांच समरस्ता यात्राएं चल रही थी आज उनका भी सागर की धर्पी पर समागम हुआ है और मैं मानता हूँ कि ये समरस्ता यात्राएं यहां खत्म नहीं हुई है बलकि यहां से सामाजी समरस्ता के एक नए यूग की शुरुवात हुई है मैं इसकार के लिए मद्देश सरकार का अभिनंदन करता हूँ मुक्मंत्री भाई सिवराज जी का अभिनंदन करता हूँ और आप सभी को बढ़ाई देता हूँ साथियों प्रेणा और प्रगती जब एक साथ जुड़ते हैं तो एक नए यूग की नीव पड़ती है आज हमारा देश हमारा एमपी इसी ताकत के साथ आगे बढ़ रहा है इसी क्रम में आज यहां कोटा बीना सेक्शन पर रेल मारक के दोहरी करण का भी लोकारपन हुआ है नेशनल हाइवे पर दो महत्पुण मारकों का सिलान्याज भी किया गया है विकास के ये काम सागर और आसपास के लोगों को बहतर सुविधा देंगे इसके लिए मैं यहां के सभी भाई बैनों को बहुत बहुत शुप कामनाई देता हूँ साथियों संतर अविधास मारक और संग्रहाले के नीव एक ऐसे समय में पड़ी है जब देश ने अपनी आजादी के 75 वर्ष पूरे किये है अब अगले 35 वर्षों का अमरित काल हमारे सामने है अमरित काल में हमारी जिम्मेदारी है कि हम अपनी विरासत को भी आगे बढ़ाएं और अतीत से सबग भी लें एक राष्ट के रुप में हमने हजारों वर्षों की यास्ता की है इतने लंबे कालखन में समाज में कुछ बुराईयां आना भी स्वाभाविक है ये भारतिय समाज की ही शक्ती है कि इन बुराईयों को दूर करने वाला समय समर पर कोई महापुरोष कोई संथ कोई आलिया इसी समाज से निकलता रहा है रविदाजी ऐसे ही महान संत थे उन्होंने उस कालखन में उस कालखन में जन मलिया था जब देश पर मुगलों का शातन था समाज अस्तिरता उत्पिड़न और अत्याचार से जूज रहा था उस समय भी रविदाजी समाज को जागरित कर रहे थे समाज को जगा रहे थे वो उसे उसकी बुराईयों से लड़ना सिका रहे थे संत रविदाजी ने कहा था जात पात के फेर मही जात पात के फेर मही उर्जी रही सब लोग मनुस्ता को खात हुई रईदास जात कर रोग अर्थाक सब लोग जात पात के फेर में उल्जे हैं और ये बिमारी मानवता को खा रही है वो एक तरफ सामाजी कुरुतियों के खिलाब बोल रहे थे तो दूसरी तरफ देश की आत्मा को जगजोर रहे थे जब हमारी आस्ताओं पर हमले हो रहे थे हमारी पहचान बिटाने के लिए हम पर पाबंदियां लगाई जा रही थी तब रईदास जीने कहा था उस समय मुगलों के कालखन में ये हिम्मत देखिए ये राश्त भक्ती देखिए रहे दास जीने कहा था पराधिंता पाप है जान लेहुरे मीत रहे दास पराधिंसवों कौन करे है प्रीद यानि पराधिंता सबसे बड़ा पाप है जो पराधिंता को स्विकार कर लेता है उसके खिलाब जो लड़ता नहीं है उससे कोई प्रेम नहीं करता एक तरह से उन्होंने समाज को अत्याचार के खिलाब लड़ने का होसला दिया थी इसी भावना को लेकर छत्रपति वीर सिवाजी महराज ने हिंद भी स्वराज की नीव रखी थी यही भावना आजादी की लड़ाई में लाखो लाख स्वादिंत सेनानियों के दिलों में थी और इसी भावना को लेकर आज देश गुलामी की मानसिक्ता से मुक्ति के संकल्प पर आगे बढ़ रहा है साथियों रहिदास जी ने अपने एक दोहे में कहा है और अभी सिवराज जी ने उसका हुलेक भी किया ऐसा चाहू राज में ऐसा चाहू राज में जहां मिलई सबन को अन छोट बड़ों सब संबसे रहिदास रहे प्रसंद यानि समाज ऐसा होना चाहिए जिसमें कोई भी भूखा न रहे छोटा बड़ा इससे उपर उठकर सब लोग मिलकर साथ रहे आज आजादी के हमरित काल में हम देश को गरीबी और भूख से मुक्त करने के लिए प्रयास कर रहे हैं आपने देखा है कोरोना की इतनी बड़ी महामारी आई पूरी दुनिया की व्यवस्ताएं चर्मरा गई ठप पड़ गई भारत के गरीब तबके के लिए दलीत आदिवासी के लिए हर कोई आशंका जता रहा था कहा जा रहा था कि सौ साल बाठ इतनी बड़ी आपदाई है समाज का ये तबका कैसे रह पाएगा लेगी तब मैंने ये तै कि चाहे जो हो जाए मैं मेरे गरीब भाई बेहन को खाली पेट सोने नहीं दूँगा दोस्तों मैं भली भाती जानता हूँ कि भूखे रहने की तकलीव क्या होती है मैं जानता हूँ कि गरीब का स्वाबिमान क्या होता है मैं तो आपके ही परिवार का सदद से हूँ आपका सुखदुख समझना मुझे किताबे नहीं दूँणनी पड़ती इसलिए हमने प्रधान मंत्री गरीब कल्यान अन्य योजना शुरू की 80 करोड से जादा लोगों को मुप्त राशन सुनुशित किया और आज देखिए हमारे इन प्रयासों की तारीब पूरी दुनिया में हो रही है साथ क्यों आज देश गरीब कल्यान की जितनी भी बड़ी योजना एक चला रहा है उसका सबसे बड़ा लाप दलीप पिछडा आदिवासी समाज को ही हो रहा है आप सब अच्छे से जानते हैं पहले की सरकारों के सबाय जो योजनाएं आती थी वो चुनावी मौसम के हिसाब से आती थी लेकिन हमारी सोच है कि जीवन के हर पड़ाओ पर देश, दलीप, बंचीप, पिछडे, आदिवासी, महिलाएं इन सब के साथ खड़ा हो हम उनकी आशाओं, आकांशाओं को सहारा दे, आप देखिए, जरा योजनाओं पर नजर करेंगे तब पसा चलेगा, बच्चे के जन्रिकमा का समय होता है, तो मात्रू बंदना योजना के घरिये, गर्बवती माता को, छे हजार रुपिय दिये जाते हैं, ताकि मा बच्चा स्वस्त रहे, आप भी जानते हैं, कि जन्म के बाद, बच्चों को बिमारियों का, संक्रामक रोगों का खत्रा होता है, गरिबी के कारां, दलीत आदिवासी बस्तियों में, इनकी सब्चे ज़्यादा मार होती है, आज नवजाद बच्चों की पूरी सुरक्षा के लिए, मिशन इंद्र धरूर्ष चलाये जा रहा है, बच्चों को सभी बिमारियों से बचने के लिए, टीका लगे, ये चिंता सरकार करती हैं, मुझे संतोस है, कि बीते वर्षों में, साड़े पांच करोड़ से अधिक माताओं और बच्चों का टिका करन किया जा चुका है, साथियों, आज हम देश के साथ करोड़ भाई बहनों को, सिकल सेल एनीमिया से मुक्ति के लिए, अभियान चला रहे हैं, देश को, दोहजार पतीस तक, टीबी मुक्त बनाने के लिए काम हो रहा है, काला जार और दिमागी बुखार का प्रपगोप, दिरे दिरे कम हो रहा है, इन बिमारियों से सबसे ज़्यादा दलीप, बंचीप, गरीब परिवार वही इसके शिकार होते थे, इसी तरह, अगर इलाज की जर्वत होती है, तो आईश्यमान योजना के जरिये, अस्पतालों में, मुक्त इलाज की व्यवस्ता की गई है, लोग कहते हैं, मोदी कार्ड मिल गया है, पांच लाख रुपिये तक, अगर कोई बिमारी को लेकर के बिल चुकाना है, तो यह आपका बेटा कर देता है, साथियों, जीवन चक्र में, पढ़ाई का बहुत मात्व है, आदेश में, आधिवासी बच्चों की पढ़ाई के लिए, अच्छे स्कूलों की ववस्ता हो रही है, आधिवासी छेतरों में, सातसो एक लव्य आवासिय स्कूल खोले जा रहे हैं, उन्हें सरकार पढ़ाई के लिए किताबे देती है स्कॉलर्शिप देती है मिड़्े मिलकी ववत्ता को बहतर बनाये जा रहा है ताकि बच्चों का अच्छा फोशन वाला खाना मिले बेटियों के लिए सुकन्या समृति योजना शुरू की गई है ताकि बेटियां भी बराबर से और बराबरी से आगे बढ़े स्कॉल के बाद हार एजुकेशन में जाने के लिए SC, ST, OBC, U.T.ों के लिए अलग से स्कॉलर्शिप की ववस्ता की गई है हमारे युवा आतमंदिर भर बढ़े अपने सपनों को पूरा कर सके इसके लिए मुद्रा लोन जैसी योजनाई भी शुरू की गई है मुद्रा योजना के अब तक जितने लाभारती हैं उनमें बड़ी संख्या में SC, ST समाच के ही मेरे भाई बेहन है और सारा पैसा बिना गरंटी दिया जाता है साथियों SC, ST समाच को ध्यान में रखकर हमने स्टेंड अप इंडिया योजना भी शुरू की थी स्टेंड अप इंडिया के तहट SC, ST समाच के युवाओं को आठ हजार करोड रुपिये की आर्तिक साहेता मिली है आठ हजार करोड रुपिये की हमारे SC, ST समाच के नव जवाणों के पास गए है हमारे बहुत से आदिवासी भाई बैंक बन संपदा के जरिये अपना जीवन यापन करते हैं उनके लिए देश वन धन योजना चला रहा है आज करीब नब्वे वन उत्पात को MSP का लाब भी मिल रहा है इतना ही नहीं कोई भी दलीफ, वन्चीफ, पिछड़ा, बीना घर के नर है हर गरीब के सर पे छत हो इसके लिए प्रदान मत्री आवाज भी दिये जा रहे है गर में सभी जरूरी सुविदाय हो इसके लिए बिजली कनेक्शन, पानी कनेक्शन भी मुप्त दिया गया है इसका परणाम है कि ST ST समाथ के लोग आज अपने पैरों पर खड़े हो रहे है उन्हें बराबरी के साथ समाज में सही स्थान मिल रहा है साथियों, सागर एक ऐसा जिला है जिसके नाम में तो सागर है ही इसकी एक पहचान, 400 एकर की लाखा बंजारा जिल से भी होती है इस धर्ती से लाखा बंजारा जैसे वीर का नाम जुड़ा है लाखा बंजारा ने इतने वर्त पहले पानी की एहमियत को समझा था लेकिन जिल लोगों ने दसकों तक देश में सरकारे चलाई उन्होंने गरीबों को पीने का पानी पहुताने की जरुद भी नहीं समझी ये काम भी जल जीवन मिशन के जरिये हमारी सरकार जोरों पर कर रही है आज दलित बस्तियों में, पिछडे इलाकों में, आदिवासिक शेत्रों में पाइप से पानी पहुत रहा है ऐसे ही, लाखा बंजारा की परंपरा को आगे बढ़ाते हुए हर जिले में, 75 अमरित सरोवर भी बनाए जा रहे है ये सरोवर, आजादी की भावना का प्रतीक बनेंगे सामाजिक समरस्ता का केंद्र बनेंगे साथियों, आज देश का दलीत हो, वंचित हो, फिचरा हो, आदिवासी हो हमारी सरकार उन्हें उचित सम्मान दे रही है नए आउसर दे रही है नई समाज के लोग कम जोड़ है नई इनका इतिहास कम जोड़ है एक से एक महान विपोटियां समाज के इन वर्गों से निकल कर आई है उन्होंने रास्ट के निर्माण में असादर्ण भूमिका निबाई है इसलिए आज देश इनकी विरासत को भी गर्व के साथ साहज रहा है बनारस में संत्र विदाज जी की जन्मस्थली पर मंदिर का संदरी करण किया गया मुझे खुद उस कारकम में जाने का सभवागे मिला यहां बोपाल के गोविनपुरा में जो ग्लोबल स्कील पार्क बन रहा है उसका नाम भी संत्र विदाज के नाम पर रखा गया है बाबा साथ के जीवन से जुड़े प्रमुख स्थानों को भी पंच तिर्थ के रुपे विक्सित करने का जिम्मा हमने उठाया है इसी तरह आज़ देश के कई राज्यों में जन जातिय समाज के गवरव शाली त्यास को अमर करने के लिए मिजियम मन रहे हैं बगवान बिरसा मुंडा के जन वजिन को देश ने जन जातिय गवरव दिवस के रुप में मनाने की परंपरा सुरू की है मद्यप्रदेश में भी हबीब कंज रेलवे स्टेशन का नाम गौन समाज की राणी कमलापते के नाम पर रखा गया है पाताल पानी स्टेशन का नाम तंधिया मामा के नाम पर किया है आज पहली बार देश पर दलीद, पिछड़ा और आदिवासी परंपरा को वो सम्मान मिल रहा है जिसके ये सहरल उसमाज के लोग हकदार थे हमें सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास के इसी संक्रप को लेकर आगे बढ़ना है मुझे बरोसा है देश की सियात्रा में संत्रविदाज की सिक्षा है हम सब देश वाचों के एक जूट करती रहेगी हम साथ मिलकर बिनारु के भारत को विक्सित राष्ट बनाएंगे इसी भावना के साथ आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत शुपकामरा है धन्यवाद बहुत बहुत धन्यवाद माने नियर प्रधानमंति जी आपके संबोदने हमारे समुरिध उतिहास का संग्यान लेते हुए ना कि बन हमारी समुरिध संस्कृतिक विरासत को संदर्शित करने के महत्व को रिकानकित किया बलकि हमारे विवित समाज में एकता समावेश्चिता को भी बढ़ावा देने की आवशक्ता पर जो दिया देवित सज्चनों एक बार हाथ उपर करकर माने नहीं प्रधानमंती जी का तालियों के साथ पुना अभार व्यक्स करते हैं बहुत बहुत प्रधानमंती जी का बहुत बहुत धन्यवाद मंचसीन सभी हमारे नेतागन का भी बहुत बहुत धन्यवाद दिवी सज्चनों आप सभी तो आप देख रहे थे मद्यप्रदेश सीधा प्रसारण जाप्रधान अ संत्र विदास का जो उनके शिक्षा है वो पूरे विश्व में प्रसारित होगी इसके माध्यम से और मध्यप्रदेश के सागर में आया जित्यसकारक्रम में जहां मंच पर उनके साथ प्रदेश के मुख्यमंत्री राज़ेपाल और केंद्रिय मंत्री प्रहलाद पठेल जोतिरा दित्यसंधिया भारती जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा और कई राज़े सरकार के मंत्री गर्ण महाँ पर मौझूद रहे मंच पर और प्रदान मंत्री नरेंदर मोदी ने संदेश दिया और सागर को किस तरह से आगे भव्य बनाय जाएगा पूरे जिले में कैसे इस से डिवलेप्मेंट जुड़ेगा उसका भी उन्होंने जिक् और आयतिहासे का हस्तियों का भी उन्होंने जिक्र किया जो समाज में एक प्रतिष्ठा रखती हैं ये कारकम इस वक्त सागर में जारी है जहां प्रदान मंत्री नरेंदर मोदी ने अपने भाशन के दौरान इन बातों का जिक्र किया मद्यप्रदेश के दौरे पर प्रतान मंत्री नरेंदर मोदी पहुँचे हैं और इस कारकम में उन्होंने आधार शिला रखी संतर अविदास धाम की जो की लगबग एक से डिर साल में बन कर तयार होगा इसका खुद जिक्र प्रतान मंत्री नरेंदर मोदी ने किया इसे पहले प्रदेश के मुक्यमंत्री शिवरा सिंग चौहान ने मंच से संबोधन किया और मद्यप्रदेश के सागर जिले के वासियों के लिए इसे एक बड़ा उपहार बताया